भारत के खिलाड़ियों ने आज इतिहास रच दिया है। सत्रह साल बाद साउथ अफ्रीका को हराकर इतिहास रच दिया है और मैच का जो मीनिंग मैं उनको दूँगा वो सूर्यकुमार यादव है जो मैच को ही पकड़ लिया। एक कैच उन्होंने पकड़ा जो कि एक ओवर में 16 लग रहे थे, लेकिन वो मैच का जो पलटा भारी किया जो सूर्यकुमार यादव है। दोस्तों, जहाँ 140 करोड़ देशवासियों ने मैच का उम्मीद हार चुके थे, वो सूर्यकुमार यादव ने उन लोगों के हौसले को बुलंद किया, हौसले को बुलंद किया और वो कैच पकड़ कर दिखाया और भारत एक ऐसे मोड़ पे चला गया जो कि जीत हासिल कर लिया। बता दूँ कि जसप्रीत बुमराह और हार्दिक पांड्या ने आकर मैच को पलट दिया और इतिहास रच दिया। मैं धन्यवाद देना चाहूँगा विराट कोहली को, जिन्होंने नाबाद छिहत्तर रन बनाकर साउथ अफ्रीका के सामने एक अच्छा स्कोर खड़ा किया। मैच मैं देख रहा था और 30 बॉलों में 30 रन लग रहे थे। सभी लोगों की धड़कनें डैमेज डैमेज कर रहा था, धड़क रहा था, सभी लोगों की धड़कनें धड़क रही थी, प्रेशर हाई हो रहे थे कि आखिर क्या होगा। मैच जो 17 साल तक इंडिया के पक्ष में नहीं आया था, वो मैच क्या भारत जीत पाएगा? एक तरफ ऐसा लग रहा था कि अब साउथ अफ्रीका को जीतने से कोई नहीं रोक सकता है। बता दें कि जीती हुई मैच साउथ अफ्रीका से इंडिया ने छीना कैसे, देखिए एक ओवर में 16 रन लग रहे थे और हार्दिक पांड्या आते हैं, पहले ही बॉल फेंकते हैं और डेविड मिलर सीधा बाउंड्री के बाहर मार देते हैं। लेकिन सूर्यकुमार यादव ने ऐसा कैच पकड़ा फील्ड में जाकर, उसके बाद ऐसा कैच पकड़ा कि वो कैच नहीं, उन्होंने मैच पकड़ लिया है और वहीं से कहानी चालू होती है जीत की। सच में वो आज मैंने देखा रोहित शर्मा को नीचे रोते हुए और हाथ पटकते हुए, सभी खिलाड़ियों की आँख में आँसू आ गए जब भारत ने मैच जो इतिहास जो है जीतकर वो दिखा दिया कि भारत में कितना सारा दम है जो जीता हुआ मैच को भी अपने पास को खींच कर लेकर कैसी आती है। तो मैं धन्यवाद देना चाहूँगा <clears throat> द्रविड़ को, जो कि द्रविड़ ने भी बहुत सारे योगदान उसमें दिया है, और रोहित शर्मा को भी, जिन्होंने काफी संघर्ष करके बहुत अच्छा मैच खेला है, और हार्दिक पांड्या ने भी काफी कमाल के फील्डिंग और काफी बढ़िया बॉलिंग और काफी बढ़िया बैटिंग करके साबित कर दिया है। और भी बता दूँ, सभी खिलाड़ियों ने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया। मेरा तो दिल खुश हो गया। मैं तो मैच देख रहा था और मैं ऐसा समझ रहा था कि मैच अब साउथ अफ्रीका जीत जाएगी, लेकिन एक कैच ने, सूर्यकुमार यादव के कैच ने क्या जबरदस्त, सच में वो वो कैच नहीं, वो क्या बताऊं। और एक एक समय और क्लासन का जो विकेट उन्होंने लिया हार्दिक पांड्या ने पहले ही बॉल पे, उस समय मैच लगा कि हाथ में 50 परसेंट आ गया है। लेकिन जिस समय डेविड मिलर का विकेट सूर्य कुमार यादव ने एक जबरदस्त तरीके से जिस तरह से पकड़ा ना, क्या बताऊं। बधाई हो सभी भारतीयों को जो कि विश्व कप 2020 विश्व कप जो भारत ने जीता है और इतिहास रच दिया है। सत्रह साल बाद ये चैंपियन ट्रॉफी भारत ने जीता है। सभी देशवासियों को विश्व कप विजेता भारतीय टीम बनने की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। TSF News बड़ा ही खुश और आ, आ, मैं आप लोगों से बता दूं कि ये मैच मैं खुद देख रहा था। आप लोग कमेंट बॉक्स में देखें, बताएं कि आप लोग मैच देख रहे थे या क्या कर रहे थे। उस समय की पारी जब सबकी धड़कने धक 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 कर रही थी और ऐसा लग रहा था कि भारत के भारत के हाथों से मैच जो है निकल चुका है, लेकिन वो सूर्यकुमार यादव का कैच सभी के दिलों में बताना नहीं पड़ेगा। तो जय हिंद, जय हिंद, जय भारत।